नमस्कार मित्रों, आशा है आप मजे में होंगे। इस वीडियो के जरिए हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया उत्क्रांति को आकार देती है। इसके बारे में जानने से पहले हमारे लिए यह समझना आवश्यक है कि विकासवादी बदलाव क्या होता है, इसमें कौन सी बातें शामिल है और कौन सी नहीं है। अनेक पीढ़ियों से प्राणियों या मानवों के अनुवांशिक विशेषताओं में जो संचित परिवर्तन आता है उसे ही विकासवादी परिवर्तन कहा जाता है। इस परिभाषा से एक बात साफ हो जाती है कि किसी भी प्राणी या व्यक्ति विशेष के जीवन काल में होने वाले परिवर्तनों को हम विकासवादी परिवर्तन नहीं कह सकते। उदाहरण के लिए यह देखें, पिछले कुछ सालों में सचिन थोड़ा मोटा हो गया है और पहले से थोड़ा गुस्सैल भी हो गया है। यह वाक्य सचिन के बर्ताव और उसके वजन के परिवर्तन के बारे में बात करता है। वे परिवर्तन जो उसके जीवन काल में हुए हैं, अतः इन्हें हम विकासवादी परिवर्तन नहीं कह सकते। फिर प्रश्न निर्माण होता है, आखिर विकासवादी परिवर्तन है क्या? विकासवादी परिवर्तन की खासियत यह है कि वे बहुत धीमी गति से होते हैं और ये परिवर्तन अनेक पीढ़ियों तक चलते रहते हैं। अतः जब हम उत्क्रांति की बात करते हैं तब हम लक्षणों में परिवर्तन के बारे में बात करते हैं। वे लक्षण जो माता-पिता द्वारा उनके बच्चों को आनुवंशिक तौर पर मिलते जाते हैं। चलिए विकासवादी परिवर्तन के बारे में इस उदाहरण की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं। चित्र में दिए हुए भौरे की झुंड को देखें। इनमें हमें दो प्रकार के भौरे दिखाई देते हैं, हरे रंग के और भूरे रंग के। ऐसा माना जाता है कि रंग के निश्चितकरण के लिए एक जीन होती है। चूंकि रंग जीन्स द्वारा प्राप्त होता है, इसलिए हम यह कह सकते हैं कि रंग आनुवंशिक होता है, अर्थात भौरे का रंग माता-पिता से संतति को प्राप्त हुआ है। चलिए मान लेते हैं कि पहली पीढ़ी में भौरों की कुल संख्या में हरे रंग के भौरे अधिक मात्रा में पाए जाते थे, साधारणतः 90%।
और भूरे रंग के भौरे तुलना में कम थे, सिर्फ 10 प्रतिशत। यह बात निरीक्षण से पता चली कि हरे और भूरे रंग के भौरों के अनुपात में बदलाव के लिए कई पीढ़ियों का समय लगा। निरीक्षण से एक और बात का पता चला कि पहली पीढ़ी की तुलना में भूरे रंग के भौरों के प्रतिशत में वृद्धि हुई और हरे रंग के भौरों के प्रतिशत में गिरावट आई। आज भूरे रंग के भौरे 70 प्रतिशत है और हरे रंग के भौरे 30 प्रतिशत रह गए हैं। इस उदाहरण में हरे और भूरे रंग के भौरों के अनुपात में जो बदलाव आया है या इनकी जनसंख्या में जो परिवर्तन आया है, वह परिवर्तन अनेक पीढ़ियों से चल रहा था। यह विकासवादी परिवर्तन का एक उदाहरण है, क्योंकि यहाँ पर हम अनेक पीढ़ियों से बदलने वाली रंग की रचना, जो आनुवंशिक लक्षण है, उसके परिवर्तन के बारे में बात कर रहे हैं। अब प्रश्न निर्माण होता है कि ये अनेक पीढ़ियों से अत्यंत धीमी गति से लक्षणों में होने वाले ये परिवर्तन आखिर होते किस प्रकार से है। ऐसे अनेक मार्ग होते हैं जिनके कारण पीढ़ी दर पीढ़ी आनुवंशिक लक्षणों में परिवर्तन आते हैं। प्राकृतिक चयन इनमें से एक अत्यंत महत्वपूर्ण मार्ग है, जिसके कारण जनसंख्या में पीढ़ी दर पीढ़ी परिवर्तन आता रहा है। चलिए अब हम प्राकृतिक चयन के बारे में बात करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि वह किस प्रकार कार्य करता है और वह किस प्रकार उत्क्रांति का कारण हो सकता है। सजीवों में विभिन्न प्रकार के लक्षण पाए जाते हैं। उसी नस्ल या उसी आबादी के व्यक्ति विशेष के लक्षणों में भी भिन्नता पाई जाती है। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार हमारे पहले उदाहरण में भौरों के अलग-अलग रंग थे। इन चित्रों में हम प्रकृति में पाए जाने वाले अत्यधिक विविधता के कुछ उदाहरण देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मेंढक की कुछ नस्लें और भौरों की कुछ नस्लों के रंग में अत्यधिक मात्रा में विविधता दिखाई देती है। प्राकृतिक चयन उत्क्रांति को किस प्रकार आकार देता है, इसके बारे में बात करने से पहले आइए हम प्राकृतिक चयन क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। हमने देखा कि सजीव अपने लक्षणों में परिवर्तन दिखाते हैं। इनमें से कुछ परिवर्तन अन्य परिवर्तनों की अपेक्षा उस विशेष प्राणी के जीवन यापन के लिए और प्रजनन के लिए लाभदायक सिद्ध होते हैं। अर्थात कुछ परिवर्तन अन्य प्राणियों की अपेक्षा उन विशेष प्राणी के जीवन की और प्रजनन की संभावनाओं को बढ़ाते हैं। इस प्रकार के परिवर्तन जो अनुकूल होते हैं वे अगली पीढ़ी में संक्रमित किए जाते हैं और वे परिवर्तन जो अनुकूल नहीं होते हैं वे अगली पीढ़ियों से लुप्त हो जाते हैं। यही प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया होती है जो विकासवाद के परिवर्तन का कारण होती है।
चलिए अब हम भौरों के उदाहरण की सहायता से प्राकृतिक चयन विकासवाद को आकार देने में किस प्रकार सहायक होता है, यह समझने की कोशिश करते हैं। भौरों के उदाहरण में हमने देखा कि भौरे के रंग अलग थे। कुछ भौरे हरे रंग के थे और कुछ भौरे भूरे रंग के थे। आपको याद होगा कि हमने कहा था कि रंग आनुवंशिक लक्षण है, अर्थात यह माता-पिता से संतति को प्राप्त होता है। मतलब हरे भौरे हरे भौरों को जन्म देते हैं और भूरे भौरे भूरे भौरों को जन्म देते हैं। कल्पना करें कि वही उसी स्थान पर रहने वाले कुछ पक्षी हरे रंग के भौरों को अधिक मात्रा में खाते हैं, जिसके कारण हरे रंग के भौरों की अपेक्षा भूरे रंग की भौरों के जीवित रहने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। अब हम मान लेते हैं कि दोनों प्रकार के भौरों के प्रजनन का दर एक जैसा है, अर्थात अगर हरा भौरा औसतन चार बच्चों को जन्म देता होगा तो भूरे रंग का भौरा भी उतने ही, मतलब औसतन चार बच्चों को ही जन्म देता होगा। भले ही प्रजनन का दर समान है, फिर भी भूरे रंग के भौरों की जीवन की संभावना अधिक है, जिसके कारण भूरे रंग के भौरों के अधिक बच्चे होंगे और इस प्रकार भौरों की आबादी में उनके प्रतिशत में वृद्धि होगी। और अगर पक्षी इसी प्रकार पीढ़ी दर पीढ़ी हरे भौरों को ही खाते रहे तो कालांतर में भौरों की नस्ल में सिर्फ भूरे भौरे ही भरमार हो जाएगी। फलस्वरूप भौरों की नस्ल में से हरे भौरे नामशेष हो जाएँगे। उपरोक्त उदाहरण में हरे रंग की अपेक्षा भूरे रंग की भौरों के जीवन की संभावना अधिक थी, जिसके कारण भूरे रंग की भौरों की वारंवारिता बढ़ गई और हरे भौरे अनेक पीढ़ी के अंतराल बाद भौरों के नस्लों से लुप्त हो गए। इसका कारण भौरों की जनसंख्या की रचना में ही परिवर्तन आ गया। इसे ही विकासवादी परिवर्तन कहा जाएगा। उस उदाहरण में पक्षियों की खाने की आदतें परिवर्तन का कारण बनी है और इसी कारण इस उदाहरण को प्राकृतिक चयन द्वारा उत्क्रांति के उदाहरण के रूप में देख सकते हैं। हमने भौरों का यह काल्पनिक उदाहरण देखा, जिसके आधार पर हम प्राकृतिक चयन उत्क्रांति को किस प्रकार आकार देता है, इस बात को समझ पाए। वैज्ञानिकों ने प्रकृति से प्राप्त होने वाले प्राकृतिक चयन के अनेक वास्तविक उदाहरणों को अनुमानित किया है। उदाहरण के लिए गप्पी मछलियों के शरीर पर पाए जाने वाले रंगीन स्पॉट्स प्राकृतिक चयन की प्रतिक्रिया के रूप में निर्माण हुए हैं। अनेक आश्चर्यजनक अनुकूलन प्राकृतिक चयन के कारण संभव हो पाए हैं। चित्र में देखने वाले केटीटीड कीड़े में एकदम हरी पत्तियों जैसा देखने वाला छलावरण होता है। किंग नाम का सांप जो जहरीला नहीं होता है, कोरल सांप के आवाज की नकल करता है ताकि वह शिकारियों को झांसा दे सके। यह प्रकृति में जो प्राकृतिक चयन होता है उसके कुछ उदाहरण हैं। मुझे आशा है कि इस वीडियो द्वारा आप प्राकृतिक चयन की मूलभूत संकल्पना को अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे और यह भी जान गए होंगे कि वह उत्क्रांति को किस प्रकार एक आकार देता है। उत्क्रांति संबंधी अन्य वीडियो के लिए इस चैनल को देखें।